सो, आज की इस video par main aapko dikhane wala hu kaise आप कुछ इस तरह का trending glow effect lyrics reel video editing kar sakte ho inshot app में। जी हाँ, इनशॉट एप्लीकेशन में इस तरह का glow effect lyrics video editing kar sakte ho बहुत ही आसानी से। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा चीज़ बता दूंगा, तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर से देखना। और अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। So first of all InShot application को हमें ओपन कर लेना है। अगर आपके पास इनशॉट एप्लीकेशन नहीं है तो आप प्ले स्टोर से इसे गेन कर सकते हो, ठीक है। ये प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसे इंस्टॉल करके जस्ट ओपन कर लेना। ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब हमें वीडियो एडिट करना है तो सिंपली सा आप वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद न्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। देन लिरिक्स वीडियो एडिट करने के लिए सिंपली सा ब्लैंक को आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। ब्लैंक के ऊपर आप क्लिक कर दोगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको डन कर देना है। ओके, आपका यहाँ पे जो ब्लैंक इमेज है वो ऐड हो जाएगा। इसे जस्ट आप इसका ड्यूरेशन आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हो, जितना टाइम का आप स्टेटस क्रिएट करना चाहोगे। अगर यहाँ से इंक्रीज या डिक्रीज करने से में थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता है तो एक शॉर्टकट मैं आपको बताता हूँ। आप ड्यूरेशन के ऊपर क्लिक करना, देन यहाँ एडिट के ऊपर जाना और यहाँ पे टाइप कर दो कितना सेकंड का आपको चाहिए। मान लो 20 सेकंड का आप लिरिक्स वीडियो बनाना चाहते हो तो 20 लिख के जस्ट ओके करके डन कर देना, तो बिल्कुल परफेक्ट 20 सेकंड तक का ही इसका ड्यूरेशन रहेगा, ठीक है। तो ये काफ़ी कमाल का चीज़ है, तो आप ये कर सकते हो। देन उसके बाद आपको कैनवास के ऊपर आ जाना है और यहाँ से आपको रेशियो सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप रील वीडियोस के वीडियोस के लिए बनाना चाहते हो तो नाइन इस टू सिक्सटीन, अगर आप यूट्यूब वीडियोस के लिए बनाना चाहते हो तो सिक्सटीन इस टू नाइन। हम तो रील वीडियोस के लिए बनाने वाले हैं, सो नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद डन कर देना है, ठीक है। इतना काम कर लेने के बाद आपको यहाँ पे म्यूजिक ऐड कर लेना है, जिस म्यूजिक के ऊपर आप लिरिक्स वीडियो बनाना चाहते हो। तो म्यूजिक ऐड करने का तरीका बहुत ही आसान होगा, आपको जस्ट म्यूजिक के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से म्यूजिक के ऊपर क्लिक करना होगा एंड यहाँ से माई म्यूजिक में आप चले जाना है, ठीक है। माई म्यूजिक में जाओगे तो आपकी डिवाइस में जितना भी म्यूजिक होगा वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। अब इनमें से जो आप यूज़ करना चाहोगे उसे आप सेलेक्ट कर लेना। मैं एक अच्छा सा यहाँ से देख लेता हूँ कौन सा अच्छा रहेगा। जैसे कि ये वाला काफ़ी बढ़िया है, दिल में हो तुम आँखों में तुम, आहा क्या म्यूजिक है, <laughs> ठीक है। मतलब जो भी आपको सही लगे उसे आप यहाँ से सेलेक्ट करना, यूज़ के ऊपर क्लिक करके ये ऐड हो जाएगा। अब आपको सिंपली सा डन कर देना, कुछ नहीं करना है, ठीक है। म्यूजिक ऐड हो गया। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जस्ट टेक्स्ट लिखना है। तो टेक्स्ट लिखने के लिए सबसे पहले आप इसे प्ले करो, प्ले करके सुन लो। तो यहाँ पे बोल रहा है दिल में हो तुम आँखों में तुम। हाँ मुझे पता है ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलता है, बट फिर भी जो है व्हाटएवर, हमें तो लिरिक्स एडिट करना है। तो जस्ट हम टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद जो लिरिक्स बोला जा रहा है उसे जस्ट यहाँ पे हमें लिख देना है। तो दिल में हो तुम लिख देते हैं।
देन उसके बाद कुछ इमोजी आप ऐड कर सकते हो सो डेट कि आपका जो टेक्स्ट है वो और भी ज़्यादा अच्छा लगे, ठीक है, अट्रैक्टिव बने। तो जस्ट आप यहाँ क्लिक कर देना एंड जस्ट कोई एक अच्छा सा इमोजी आपको सेलेक्ट आउट कर लो। फॉर एग्जांपल इसे सेलेक्ट कर लेते हैं या फिर डायरेक्ट दिल ही सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे कलर के ऊपर क्लिक करना है और कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, मीन्स जो है सही है, ठीक है, वाइट कलर रहने देना। उसके बाद यहाँ ना ए ए के ऊपर आप जरूर से क्लिक करना, यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ फॉन्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपको डायरेक्टली यहाँ से पसंद नहीं आते हैं तो आप जस्ट इसके ऊपर क्लिक करना, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो और भी यहाँ पे काफ़ी सारे फॉन्ट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इनमें से किसी को आप जस्ट यूज़ कर सकते हो। यूज़ करने का तरीका बहुत ही सिंपल होगा, बस यहाँ क्लिक कर देना, ये आपका आ जाएगा, ठीक है। जो पसंद आता है उसे सेलेक्ट कर लो एंड बैक करोगे तो यहाँ पे वो सारे आ जाएंगे। अब इनमें से जो आपको यूज़ करने का मन करेगा या फिर आपको अच्छा लगेगा उसे जस्ट आप यहाँ से सेलेक्ट आउट कर सकते हो। जैसे कि मैं इस वाले को सेलेक्ट कर लेता हूँ, बट इसमें अगर सारे टेक्स्ट को हम कैपिटल में रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, नहीं तो जस्ट यहाँ पे टेक्स्ट पे जाते हैं एंड इसे हटा के सभी को कैपिटल कर देते हैं। ओके, ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे इस मोशन के ऊपर क्लिक करना है। काफ़ी सारे आपको यहाँ एनिमेशन से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और मुझे तो यार काफ़ी बढ़िया वाले इसमें एनिमेशन मिल जाते हैं, अच्छे लगते देखने में। जैसे कि ये वाला देख सकते हो, ये वाला तो मुझे मीन्स मेरा पर्सनली फेवरेट हो चुका है, ठीक है। ये बस इसका ड्यूरेशन आप बढ़ा देना यहाँ से, काफ़ी कम माल का लगेगा, ठीक है। देख सकते हो कुछ इस तरीके का। ओके, तो इसे आप यूज़ कर सकते हो या फिर और भी बहुत सारे हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं कि जो मुझे अच्छा लगे वही आपको भी अच्छा लगेगा। जो आपको सही लग जाता है आप उसे यूज़ कर सकते हो। देन उसके बाद आउट में जाके, आउट में भी आप यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप का आपको मिल जाता है, उसे आप यूज कर सकते हो। मैं लास्ट वाले को यूज़ कर लेता हूँ, तो आप देख पाओगे कुछ इस तरीके का बन रहा है जो कि बढ़िया लग रहा है, ठीक है। देन आप डन कर देना, साइज़ थोड़ा छोटा कर देते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और ये फिक्स हो चुका। ओके, तो इसे सेंटर में रख देते हैं, थोड़ा सा ऊपर करके सेंटर में। ओके, अब उसके बाद इसका जितना दूर तक ड्यूरेशन रहना चाहिए उतना दूर तक आप रख देना। जैसे कि ये जो है वो हमारे इतना दूर तक रहना चाहिए तो इतना रख देंगे। तो ये फर्स्ट लिरिक्स ऐड हो चुका है। अब उसके बाद सेकंड लिरिक्स ऐड करने के लिए जस्ट इसी के ऊपर आप क्लिक करना एंड इसी को डुप्लीकेट कर दो, क्योंकि बार बार क्यों इतना मेहनत करना है, ठीक है। तो सिंपली सा डुप्लीकेट के ऊपर क्लिक कर देंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। फिर एडिट के ऊपर जाना, देन उसके बाद नेक्स्ट लिरिक्स को लिख देना, देन डन कर देना है। सिर्फ यहाँ पे लिरिक्स लिख दोगे, सारा एनिमेशन ये सब ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से करके आप पूरा यहाँ पे लिख लेना। मैं जस्ट दो लिरिक्स आपको लिख के दिखा दिया हूँ। देन उसके बाद आप पूरा कंप्लीट कर लेना। देन मैं आपको बताता हूँ इसमें आप ग्लो इफेक्ट कैसे ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको इस तरीके से पूरा लिरिक्स को लिख लेना है, ठीक है। लिरिक्स लिख लेने के बाद जस्ट आपको यहाँ से इसे एक्सपोर्ट करना है, मीन्स सेव के ऊपर क्लिक करके सेव कर लेना। कुछ चीज़ें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, सारा सही रहता है। जस्ट सेव के ऊपर क्लिक करके इसे सेव कर लो। ओके, अब उसके बाद इसमें ग्लो इफेक्ट ऐड करने के लिए हम यूज़ करेंगे नॉट वीडियो एडिटर, ठीक है। नॉट वीडियो एडिटर भी बहुत ही ईजी होता है यूज़ करना, तो उसे यूज़ करने के लिए जस्ट ओपन करना होगा और क्या, पर क्लिक करते हैं, ओपन हो जाएगा, कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। न्यू के ऊपर आपको क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे आपको एक रेड वाला बटन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक करना, मीडिया के ऊपर क्लिक करना, फिर वीडियो के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे जस्ट आपने अभी जो वीडियो क्रिएट किया था उसे सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर देना, ठीक है। वीडियो ऐड हो चुका है, देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल सी है। अब इसमें ग्लो इफेक्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है, ये छोटा वाइट वाला, ठीक है। देन उसके बाद एस एस स्टोर पे आपको चले जाना है और यहाँ पे स्टार्टिंग में ही आपको एक जस्ट ग्लो का मिल जाएगा, ठीक है। इस ग्लो को सेलेक्ट कर लेना, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्लो इफेक्ट आ गया, वाइट कलर में है। अगर आपको दूसरा कलर रखना चाहोगे तो इसे कलर के ऊपर जाना एंड यहाँ से ये जो छोटा वाला पॉइंटर है ना, मीन्स सर्कल, इसे आप ये साइड कर देना। फिर उसके बाद यहाँ से जो कलर आप यूज़ करना चाहोगे उसे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि ये वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है और भी यहाँ पे कलर्स हैं वो भी अच्छे वाले लग रहे हैं, ठीक है। तो जो सही लगे यूज़ कर लेना। उसके बाद अगर आप इसका इंटेंसिटी बढ़ाना चाहते हो तो जस्ट आप यहाँ से इंटेंसिटी को इंक्रीज कर सकते हो। इंटेंसिटी बढ़ाना कम करने का ना एक बहुत ही कमाल का तरीका, मीन्स इसके ऊपर थोड़ा सा आप होल्ड करो, उसके बाद ऊपर करोगे तो इस तरीके से बढ़ेगा, नीचे करोगे तो कम होगा, ठीक है। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है पर्सनली करने समय। तो इतना कर लेते हैं एंड उसके बाद स्कैटरिंग को थोड़ा सा कम करके इंटेंसिटी बढ़ा देते हैं, ठीक है। काफ़ी कमाल का लग रहा है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे ग्लो इफेक्ट ऐड कर सकते हो। अगर दो दो कलर का यूज़ करना ना, मीन्स कहीं पे ये कलर हो कहीं पे दूसरा कलर, तो वो भी किया जा सकता है। मैं आपको तरीका बताता हूँ। ग्लो कलर के ऊपर आपको क्लिक करना, बिल्कुल स्टार्टिंग में आप आ जाओ, यहाँ पे एक प्लस का बटन दिख रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक कर दो, थोड़ा सा आगे इसको लेके आओ यहाँ से, ठीक है। फिर प्लस के ऊपर क्लिक कर दो, फिर थोड़ा सा आगे जाओ, फिर प्लस के ऊपर क्लिक कर दो एंड बीच वाले में जाके जस्ट कलर के ऊपर जाना और यहाँ से कलर चेंज कर दो, जैसे कि मैं ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। अब देखोगे ना आप इसे प्ले करके तो कुछ डिफरेंट रहेगा। स्टार्टिंग में ये कलर, फिर कलर चेंज होगा, फिर यहाँ पे ये कलर आ रहा है, फिर कलर चेंज होगा, ठीक है। मीन्स कलर चेंज होगा जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये चीज़ भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक। ओके, तो ये कलर वाला तो हो चुका। अब उसके बाद हम देख लेते हैं इसमें रेन ड्रॉप इफेक्ट कैसे ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्लिक कर दो, ये क्लोज हो जाएगा। उसके बाद फिर से यही प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना, इस स्टोर में आपको चले आना एंड यहाँ पे आपको इस बार नेचर में आ जाना है, ठीक है। ये जो नेचर का ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे आप आ जाओ। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एक रेन ड्रॉप मिल जाएगा, ठीक है। इसे जस्ट सिंपली से सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करोगे तो रेन ड्रॉप यहाँ पे आ जाएगा, बट इसे थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना पड़ता है। तो ये जो स्टैटिक टू है ना, इसे आपको ऑफ कर देना है और ये जो डायनेमिक है इसे ऑन कर देना है, ठीक है। इतना काम आप कर दोगे, देन आप यहाँ पे देख पाओगे ये जो रेन ड्रॉप इफेक्ट है वो परफेक्टली ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पर रेन ड्रॉप इफेक्ट भी ऐड कर सकते हो। अब बात आता है कि इसे डिवाइस में कैसे सेव करें। तो डिवाइस में सेव करने का तरीका बहुत ही आसान है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पे जो रेजुलेशन है ना, इसके ऊपर क्लिक करके थाउजेंड एटी जरूर से सेलेक्ट करना, वरना क्वालिटी डाउन हो जाएगा। Then उसके बाद यहाँ क्लिक कर देना, आपकी डिवाइस में ये सेव हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ग्लो इफेक्ट वाले लिरिक्स वीडियो हम बना सकते हैं, बहुत ही आसान है। अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक जरूर से करना, मुझे तो लगता है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आ गया है तो लाइक करो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।